Hello friends, SG knitting and crafts. Friends, आज आपको मैं डबल border बहुत ही इजी ढंग से बताऊंगी कैसे बनाना है। तो सबसे पहले आपने सिलाई में सिंगल थ्रेड से फंदे डाल लेने, ऐसे आपने सिंगल धागे से ऐसे ऐसे आपने सिंगल धागे से फंदे डाल लेने। तो मैंने इसमें फंदे जो मैं बना रही हूँ उसके लिए मैंने पचास फंदे लिए हैं। तो आप इसमें फंदों का कोई भी इशू नहीं है, आप जितने चाहो अपने प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग फंदे डाल सकते हो। तो border की फर्स्ट रो फर्स्ट सिलाई, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, ऐसे एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। इसी तरह ही ये आपने फर्स्ट रो कंप्लीट करनी है। ये मैंने फर्स्ट रो बना ली है। अब सेकंड रो, सेकंड रो देखिए, पहला फंदा उतारेंगे, जब आप बुनना है बुन सकते हो, धागा अपनी तरफ करना है। ये आगे उल्टा फंदा, उल्टे फंदे को आपने ऐसे जैसे हम उल्टा बुनते हैं उसको ऐसे उल्टा ही बना लेना है। धागा पीछे करना है। ये हमारा जो सीधा फंदा है, सीधे फंदे को आपने ऐसे बनाना है, सिलाई को नीचे को लेके जाना है, फिर नीचे को लेके जब जाओगे सिलाई में ये सीधा फंदा डाल लेना है, फिर इसको नीचे से ऊपर लेके आना घुमा के आपने ऐसे, फिर सिलाई में वापस डाल देना, फिर इसको बनाना है ऐसे। धागा आगे करेंगे, इसी को दो फंदे को आगे आपने रिपीट करना है, उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करना है, सीधे फंदे को आपने ऐसे बनाना है, सिलाई को नीचे लेके जाना है ऐसे। उसके बाद सीधे फंदे को सिलाई में डाल लेना है, फिर वापस ऊपर घुमा के इसको ले आना, वापस सिलाई में डाल के इसको सीधा आपने बना लेना है ऐसे। धागा आगे, उल्टा फंदा बनाना है, सीधे फंदे को सिलाई नीचे घुमा के फंदा डाल लेना है, ऊपर ले आना है, वापस सिलाई में डाल देना है, फिर इसको सीधा बना लेना है ऐसे। ऐसे ही आपने सारी सिलाई को जितने भी आपके फंदे हैं सिलाई में ऐसे ही आपने बनाने हैं। एक उल्टा फंदा, सीधे फंदे को नीचे सिलाई घुमा के सीधे फंदे को डाल के ऊपर लेके वापस सिलाई में डाल देना ऐसे, फिर इसको सीधा बना लेना। इसी तरह ही ये सारी सिलाई को आपने सेकंड रो को कंप्लीट करना है। अब तीसरी सिलाई थर्ड रो कैसे बनाएंगे देखिए, पहला फंदा सीधा, इसको सीधा बना लो या उतार लो पहले फंदे को ऐसे, धागा आगे करेंगे, आगे जी उल्टा फंदा, उल्टे फंदे को आपने बनाना नहीं है, ऐसे स्लिप कर लेना है, ऐसे उतार लेना सिलाई में, धागा पीछे करना है, आगे सीधा फंदा, सीधे फंदे को बना लेना है, धागा आगे करेंगे जी उल्टे फंदे को आपने स्लिप कर लेना है ऐसे, धागा पीछे करना है, आगे जी सीधा फंदा, सीधे फंदे को आपने बनाना है सीधा।
धागा आगे करना, उल्टा फंदा सिलाई से ऐसे सिंपल उतार लेना है, इसको बनाना नहीं है। धागा पीछे करना है, उसके बाद सीधे फंदे को बना लेना है। धागा आगे करना, उल्टा फंदा बिना बुने हुए उतारना है, धागा पीछे करना है, सीधे फंदे को बनाना। इसी तरह ही आपने इस थर्ड रो को बना के कंप्लीट करना है। जी मैंने थर्ड रो को ही रिपीट करते हुए तीन सिलाई और बना ली। तो जहाँ आप जितनी border की चौड़ाई जहाँ रखना चाहती हो उतनी आपने थर्ड रो रो को तीसरी सिलाई को रिपीट करते हुए उतनी सिलाई बना लेनी। तो मैंने टोटल चार सिलाई बनाई है, इतना ही मैंने जहाँ ये border बनाना। तो उसके बाद आपने लास्ट में फिर जब आपने सिलाइयाँ डाल ली, जितनी आपने चौड़ाई रखनी, लास्ट रो आपने ये सारी ऐसे उल्टा बनानी है। लास्ट जो रो बनानी है आपने उल्टा उल्टा ऐसे बनानी, सारी सिलाई को आपने उल्टा बना के कंप्लीट करना है। ये मैंने उल्टी सिलाई बना ली तो ऐसे हमारा डबल border बनेगा। तो ये मैं एक प्रोजेक्ट बना रही हूँ, ये किसी का sweater, उसी में मैंने ये border लगाया है। ऐसे इसकी लुक आएगी, नीचे से डबल ऐसे दोनों तरफ सेम ही ये दिखेगा, डबल बनेगा जैसे रेडीमेड लुक में होता है। अगर ये आप डिज़ाइन देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पर इसकी video है, आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.